गुनगोने पानी के साथ शहद और नीबू के निमित सेवन से सेहद से जुड़ी कई समस्याओं से हमीशा के लिए निजात मिल सकता है गुनगोने पानी में शहद के फायदे इस बात से हम सभी वाकिफ हैं कि सुभा एक गिलास गुनगुने पानी में नीबू का रस और शहद मिलाकर पीना स्वास्ते के लिए अच्छा होता है शहद को गन पानी के साथ लेने से वजन कम होता है और इसके निमित सेवन से सेहद से जुड़ी कई समस्याओं से हमीशा के लिए निजात मिल सकती है हम आपके लिए लेकर आए हैं गुनगुने पानी के साथ शहद का सेवन करने के भायदों के बारे में पाचन सुधारे अच्छे पाचन के लिए सुबह गन पानी में शहद और निम्बू मिलाकर पिना चाहिए ये पेट को साफ करने में मदद करता है ये एलिवर में रसके उत्पाधन को बढ़ाता है जिससे पाचन में मदद मिलती है निम्बू में मौजूद ऐसे डाप की पाचन तंत्र में मदद करता है और वनचित विशाक पदार्थों को बाहर निकालने में मदद करता है इसके अलावा शहद एक एंटी बैक्टिरियल के रूप में कारे करता है और आपके शरीर में मौजूद किसी भी तरह के संक्रमन को दूर करने में मदद करता है कब जो दूर करें ये मिश्रन कब जगे लिए ततकाल उपाए है ये आंते को प्रोच साहित कर मल त्यागने में मदद करता है इसके अलावा ये आंत्र म्यूकस में बढ़ावा देता है, पेट को हाइडरिट करता है और सूखे मल को पानी में भिगो देता है, इन सब की एक साथ मौझूद्गी से मल त्यागने में मदद करता है लसी का प्रणाली की सपाई में मदद कार, लसी का प्रणाली में पानी और आवश्यक तरल पदार्थ की कमी हो जाती है, जिससे आपको सुस्तर ठका हुआ महसूस होना, कबज, सोने में परिशानी, उच्चया निम्न रक्त चाप, तनाव और मांसिक स्वास्थ पर असर पड़ होता है, मौखिक स्वास्ते में सुधार, एसिरिक प्रकृति का नीबू, शहत और गुनगुने पानी के साथ सांसों की बन्बू को तुरंत दूर करने में मदद कार होता है, नीबू अपनी लार ब्रंथियों को सक्रिय और आकुरामत बैक्टीरिया को माच कर मुशुध करन भी धंग से हटा कर सांस की बन्बू से प्राकृतिक रूप से चुटकारा दिलाता है, मूत्रवर्धक के रूप में कार्य, शहत में बहुत ही शक्ति शाली एंटी बैक्टीरियल के गुन होते हैं, इसमें कई प्रकार के संक्रमन को दूर करने की क्षमता होती है, नीम्बू को साफ करने का सबसे अच्छा तरीका है, यूरिने ट्रेक्ट इंप्रेक्शन से पीडित महिलाओं के लिए ये रस एक वदान की तरह है क्योंकि ये संक्रमन को दूर करने में मदद करता है, एनर्जी लेवल बढ़ाए, शहत और गंपानी से शरीर में एनर्जी में भी वृ होती है, शहत शरीर के अंगों को ठीक से काम करने के लिए प्रेवित करता है, सुबह में गर्म पानी नीबू के साथ लेने से अब दिन भर उर जावान बने रह सकते हैं, वजन घटाने में मदद कार, शहत और नीबू के साथ गर्म पानी लेने से भूख कम लगती है, शहत और नीबू के साथ गर्म पानी में बड़ी मात्रा में फाइबर मौजूद होता है, जो भूख की अच्छा और शूगर लेवल को कम करके परियाप्त एनरजी प्रदान करता है, इस तरह से निमित रूप से सुबहिस का सेवन करने से दिन भर में आपके द्वारा लिए गए भोजन की मात्रा कम हो जाएगी, अपने दिन के शुरुवात गुनगोने पानी के साथ शहद और नीबू के साथ करने से आपका वजन काफी हद तक कम हो जाएगा त्वचा के लिए लाबकारी त्वचा के लिए नीबू के लाब अनगिनत है लेकिन इसके अलावा इसमें मौजूद कलिजिंग तत्व रक्त को शुद्ध करने में मदद करता है, नई रक्त को शेकाओं के उत्पाधन में मदद करता है पानी और शहद का मिश्रण आपकी त्वचा के लिए एक अनूठा द्रीड, जीवान रोधी और कॉलेजन बढ़ाने वाले गुण होते हैं इसलिए अगर आप स्वभाविक रूप से चमकदार त्वचाद चाहती हैं तो ये पेह आपके लिए बहुत लाबकारी साबित होगा पोर्षा तत्वों और विटामिन से भरपूर, शहद और नीबू के गर्म पानी में कई जरूरी एंटी आक्सिडेंट, विटामिन और पोर्षा तत्वों पाए जाते हैं इसके अलाबा इसमें एंटी फ्लियमेंटरी गुण भी मौजूद होते हैं इसलिए इसके सेवन से शरीर की प्रतिरक्षा प्रणाली मजबूत होती है साथ ही ये वजन कम करने में सहायक होती है रोग प्रतिरोधी क्षमता में मजबूती शहद का सेवन शरीर के लिए काफी फायद इमंद है से लिए डॉक्टर हमीशा इसके सेवन की सलाह देते हैं शहद के साथ नीमबू और गुनगुने पानी के नीमित सेवन शरीर की प्रतिरोधी क्षमता बढ़ती है शहद और नीमबू में मौजूद एंटी आक्सिडेंट्स और कई पोशक्तत्व शरीर को मौसम बदलने के साथ होने वाले संक्रमनों से दूर रखने में मदद रखता है